आपको चुस्त, दुरुस्त और तंदुरुस्त बनाने के लिए मैं लेकर आ गई हूँ एकदम फाइबर, न्यूट्रिशन, प्रोटीन से भरी हुई ये सैलड की रेसिपी। तो इसे बनाना है बहुत ज़्यादा आसान। तो नमस्कार, मैं हूँ अंकिता और स्वागत करती हूँ आपका Masti Bhari duniya food channel में। तो अगर आप डाइट पे हो ना तो रेगुलर आपको अपने डाइट में ये एक कटोरी शामिल कर लेनी है, जिससे आप बहुत ज़्यादा super healthy, super tasty recipe भी खा लोगे, पेट भी भर जाएगा आपका और आप जो है चुस्त, दुरुस्त और तंदुरुस्त रहोगे, सारी बीमारियाँ दूर रहेंगी और आपका जो है दिमाग एकदम तेज चलने लगेगा। तो इससे पहले सबसे पहले आपको करना क्या है, ये मैंने ली है यहाँ पे broccoli. broccoli को हमने अच्छी तरीके से उबाल लिया है। उबाल लेना है मतलब सत्तर से अस्सी परसेंट तक आपको इसको कुक कर लेना है। अब हम इसके छोटे छोटे पीसेस कर लेते हैं। तो अगर आप लोग मेरी वीडियो में नए हैं तो मैं आप लोगों से निवेदन करती हूँ कि प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आपको मेरी वीडियो में कहीं कोई कमी दिखती है तो प्लीज़ कमेंट करके बताएँ। तो यहाँ मैंने broccoli रख ली, फिर यहाँ पे मैंने चुकंदर डाल दिया, गाजर डाल दिया और फिर यहाँ मैंने डाल दिया थोड़े से बारीक कटे हुए प्याज, खीरा, टमाटर। अब आपके पास जो भी चीज़ें हों, जैसे कि आपके पास अनार के दाने हो, फ्रूट हो, वो भी आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। तो अब इसको बाद मैंने क्या किया, हरी मूंग को मैंने रात ओवरनाइट भिगो के रखा था उसे डाल दिया। फिर मैंने मूंगफली के दानों को भी ओवरनाइट भिगो के रखा था उसे डाल दिया इसमें। अब मैंने चने को भी, काला चना है इसे भी मैंने ओवरनाइट भिगो के रखा था उसे भी इसमें डाल देना। और हाँ, आप एक काम और कर सकते हैं कि इन सारी चीज़ों को, जो चना और मूंग मूंगफली के दाने हैं ना, इन सारी चीज़ों को आप बॉयल भी कर सकते हैं। पर मैं इंस्टेंट वाला बता रही हूँ कि आप झटपट में इसे बना लें। उसके बाद मैंने धनिया की पत्ती डाल दी। काली मिर्च का पाउडर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये हमारे चाट को एक बहुत अच्छा सा टेस्ट देता है। जीरा, भुना हुआ जीरे का पाउडर डालना है आपको, काला नमक डालना है टेस्ट के अकॉर्डिंग, सफ़ेद नमक उसमें ऐड करना है। तो काला नमक सफ़ेद नमक आप एक मतलब इतनी क्वांटिटी में मिक्स करें कि जाके वो ज़्यादा ना हो जाए। अब मैंने प्रोटीन से भरी ली है पनीर यहाँ पे। अब मैं डाल दूँगी यहाँ पे नींबू का रस। नींबू का रस आपको अच्छी तरीके से, एक नींबू का रस तो लग ही जाएगा क्योंकि नींबू में रस नहीं होता है। तो एक से डेढ़ चम्मच आप नींबू का रस डाल दीजिए। नींबू का रस डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे डाल देना है आपको चाट मसाला। चाट मसाला इसमें एक चम्मच भर भर के डालिए आप। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच चाट मसाला डाला और मतलब एक चम्मच के करीब था। चिली फ्लेक्स डाल दिया मैंने इसमें और आप इसको अच्छी तरीके से अब कर लीजिए झटक पटक के मिक्स। तो सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए ताकि चाट मसाला और चिली फ्लेक्स और नमक वगैरह जो है एक दूसरे में अच्छी तरीके से कोट हो जाए, क्योंकि जितना अच्छी तरीके से ये एक दूसरे में मिक्स होंगे और उतना ही ज़्यादा टेस्टी ये हमारा जो है हेल्दी रेसिपी बनके तैयार हो जाएगी। तो ये super healthy super recipe, healthy और टेस्टी रेसिपी जो है ये झटपट बन जाने वाली है। तो फटाफट से आप जाइए किचन में और इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करिए। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और हेल्थ के लिए तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है क्योंकि ये फाइबर, प्रोटीन, कैल्शियम, मिनरल सब चीज़ों से भरपूर ये हमारा जो सैलेड बन के तैयार हुआ है।
वो ना, वो super healthy तो है ही। और टेस्टी तो इतना है कि अगर आपने एक बार खा लिया इसे इस तरीके से बना के तो आप रेगुलर डाइट में आप अपने शामिल करने ही वाले हैं। तो हम लोगों ने तो रेगुलर डाइट में इसे शामिल कर रखा है। तो आप भी इसे फटाफट से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। और अगर आप लोग मेरी वीडियो में नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके और प्यारे प्यारे कमेंट करिए। आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है कि हम अच्छे से अच्छी रेसिपी आपको दिखा सके, बता सके, समझा सके। अगर आप लोग को मेरी वीडियो में कोई कमी दिखती है तो प्लीज़ मैं ये भी कहती हूँ कि मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए।